नमस्कार बहुत स्वागत है आप सब का देख रहे हैं जोतेश दिशा सत्त कीरा मैं हूँ आपके साथ आपका इश्टो फेंड संतोशी ग्रहन से मुक्त हो चुका है चंद्रमा आज क्या फल देगा आपको आपके जीवन में आज क्या उतार चड़ावाएगा पूरी जानकार देखते हैं कि नहीं जरूर बताईएगा हमें कमेंट बॉक्स में हम अपने भी चैनल पर डाल रहे हैं तो आए सुरुवात करते हैं आज का जोतिश दिशा सबसे पहले आज का पंचांग माक्षीष माह किश्ण पक्ष प्रत्पताती थी आज है आज माक्षीष का शुवारम हो रहा है चंद्रमा मेश राशी में सुबह शाम 5-57 तक इसके बाद बिश्यव राशी में चंद्रमा का प्रवेश नक्षत्र रहेगा आज का कृतिका ये बुधवार को राहुकाल का समय नोट कर लीजेगा दोपहर 12-15 तक और गुलिक काल का समय सुबह साड़े 10 से 12 तक राहुकाल नए और शुब काम के लिए मना करता है गुलिक काल कंसीडर कराता है आए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज का दिब्व मेश्राशी पढ़ाई के लिए समय अनकूल रहेगा माहौल बना हुआ है जैसा आप चाह रहते वैसा ही होगा ब्यापार के लिए थोड़ा सा संघर्ष बढ़ाना पड़ेगा लेकिन प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो आज इस्थितियां आपके अनुसार है आ लाइफ यहां पर मानसिक तनाव हो सकता है एक दूसरे को समझने का प्रयास तेज करिएगा स्वास्त के मसले पर आज जुखाम बुखार की शिकायत हो सकती है आज प्रियोग क्या करना चाहिए दाहरी हथेली पर जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव करिएगा आज शुबर सकती है लेकिन दोपहर के बाद कुछ आफिस में तनाव भी हो सकता है दांपत्य जीवन आज शुब रहेगा दोपहर के बाद आज विवादास्पत इस्थिति से बचने का प्रयास करिए लव लाइफ बहुत अनकूल है विवा की चर्चा जरूर करिएगा स्वास्त के मामल स्थिति में सुधार हो रहा है पढ़ाई आज अच्छी करेंगे ब्यापार में कुछ उतार चड़ाओ बन सकता है प्राइविट सिक्टर की स्थिति में आज कुछ बढ़ा करने की चाहत पूरी करेंगे सरकारी छेत्र आपके लिए अनकूल रहेगा गवर्मेंट सिक्टर मे में किट्नी आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है क्या उपाय करना चाहिए मिधुन वालों को आज एक लाल धागा अपने पास रखना शुब होगा शुबरंग आपके लिए लाल भागी प्रतिशत 50 चर्चा करकराशी की पढ़ाई पूरता की तरफ है शिक्षा में किसी मेरेड लाइफ मित्रों का हस्तक छेफ हो रहा है सावधान रहें लव लाइफ की स्थिति में सुधार है मुश्किलों का हल निकलेगा स्वास्त के मामले में आज कमरदर्द और घुटने की तकलीफ हो सकती है प्रियोग के तौर पर करक वालों को आज शिवलिंग पर एक गुलावी रंग की शुपता है आज 51 प्रिशत का भाग्य है चर्चा करते हैं हम सेंग राशी की आज गुस्य में कुछ गलत फैसले हो सकते हैं लेकिन पढ़ाई अच्छी चलेगी मित्रों का सानिद रहेगा व्यापार में उठापटक बना हुआ है प्राइविट सेक्टर लव लाइफ में मामूली इसी बात पर कहा सुनी बढ़ सकती है सावधान रहेगा ग्रहण का असर चल रहा है पर कल ही तो ग्रहण लगा था आज का दिन लव लाइफ के लिए बहुत शांत रहने का है स्वास्त के मामले में जुखाम खासी के सासाथ कमरदर्थ की शिकायत र राशी वालों को हल्दी का तिलक अपने कंठ पर लगाना होगा बैगनी रंग की शुपता है 58 प्रत्सत का भाग्या है जर्चा कन्यराशी की पढ़ाई के लिए आज इस्थतिया आपके अनुसार है सिक्षा में किसी तरह का दोश नहीं है ब्यापार अनकूल रहेगा आज ह की प्रॉब्लम और आखों की समस्या हो सकती है क्या उपाय करना चाहे कन्यराशी वालों को आज भगवान गणेश का ध्यान करके उन्हें दूर्वा और हल्दी अर्पित करिएगा पीला रंग्शो भाज 66 प्रत्सत का भाग्या है बात तुलाराशी की दिनांक 9 नवंबर द कारी छेत्र में सुधार होने वाला है गौर्मेंट सेक्टर में कहीं प्रमोर्ट भी हो सकते हैं दामपत्य जीवन आज अच्छा रहेगा पत्नी के साथ अच्छा समय वीद रहा है सपोर्ट मिलेगा लेकिन लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यक्ता है स्वास्त के मामले में आज दातों की तकलीफ और सोल्डर्स में पेन हो सकता है थोड़ा सा एकसर साइज ऐसे ऐसे करते रहिएगा तुरा राशी वालों के लिए आज प्रियोग के तोर पर किसी जरूरत बंद को चने की दाल का दान करिएगा नीरा रंग शुभ है एकसट प्रतिस्द का बात करते हैं ब्रिश्चिक राशी की तो आज पढ़ाई आपकी पूर्टा की तरफ बढ़ेगी आज नई जगह इन्विशन के लिए विचार कर सकते हैं ब्यापार बहुत अनकूल रहेगा बिजनस में किसी तरह की समस्या नहीं होगी प्राइविट सिक्टर में कुछ उठ होगा बॉस के साथ बिवाद स्थम जाएगा लव लाइफ और मैरिर लाइफ में संतुलन बनाने का प्रयास करिएगा आज का दिन ब्रिश्चिक राशी वालों के लिए उपाय की तोर पर किसी जरूरत बंद को मौसमी फल देना शुब होगा औरंज कलर शुब है साठ प्रि कर दिजेगा सरकारी शेतर में सुधार होगा गौर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी दांपत्य जीवन अच्छा रहेगा बच्चों का साथ मिल रहा है लव लाइफ में उठापटक बना हुआ है स्वास्त के मामले में आज किड्नी और आख की समस्या हो सकती है धनु राशी वालों के लिए क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशी धनु है तो आज किसी जरूरत मंद को काले तिल का दान कर दीजेगा काला रंग शुभर 63 प्रत्षत का भाग्य है बात करते हैं मकर राशी की पढ़ाई के लिए आज का दिन आपने जैसा सोचा होगा वैसा मिल सकता है ब्यापार अच्छा चल रहा है बिजनस में किसी तरह की समस्या नहीं है प्राइवेट सेक्टर में कुछ सुधार हो रहा है सरकारी छेतर की स्थिति में आज कुछ की प्राब्लम हो सकती है प्रियोग के तोर पर एक सफेद रुमाल आज अपने साथ रखना शुब होगा सफेद रंग की शुपता है बासट प्रित्सित का भाग्या है चर्चाब कुम्बराशी की पढ़ाई में आज मन कम लगेगा किसी मित्र से मनमुटाव की संभावना बनती है ब्यापार में आज रिस्क लेना शुब रहेगा आज धन आ रहा है प्राइवेट सेक्टर बालों के लिए वाहन का सुख मिलेगा लेकिन नौकरी में परिवरतन का विचार त्याग दीजेगा सरकारी छेत्र की स्थिति में सुधार होगा आज कोई मित्र मददगार सावित होगा दांपत्र जीवन में इस्थियां आपके अनुसार है लव लाइफ और मैनिर लाइफ की स्थिति को आज सभालने की आवश्यक्ता है स्वास्त के मामले में जुखाम बुखार के साथ digestion की problem हो सकती है प्रियोग के तोर पर आज किसी जरूरत मंद को दवा का दान करना शुब होगा ग्रे कलर की शुपता है अनसट प्रिस्ट का भाग्य है अन्तिम राश मीन पढ़ने में कम मन लग रहा है आज कहीं घूम डहलाईएगा ब्यापार के लिए आज तयारी कर लीजिए निवेश से बचने क्या वशक्ता है प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ उठापटक बना रहेगा किसी इधर उधर की बातों में उलस सकते है आज क किसी जरूरत बंद को भोजन करा दीजेगा ब्राउन करर शुब है 55 प्रतिसत का भाग्याग के साथ है तो इतोरा राश्यों का हाल लेकिन आगे बताएंगे हम आपका भाग्याक्षर पहले जाल लेते हैं आज की सक्सेज की एक बार लंबी सास खीचना है और मन में ओम का उ यह लए तीन बार कांटिन्यू चले मांसिक रूप से मैंने सास्वर बोला आपके लिए यह आज की सक्सेस की रहेगी आज सफलता दिलाएगी अगर यह करते हैं तो निश्चित रूप से जो कल की ग्रहण का प्रभाव था दोश था वो आपको छू नहीं पाएगा आगे मरते हैं और अब जानते हैं आज का भाग्याक्षर अब बात कर लेते हैं जिनका आज जनम दिन है पहले तो हमारी तरब से शुमकाम ना है आपको प्रियोग के तौर पर आज तीन पीपल के पौधे अपने घर से पश्चिम दिसा में कहीं लगाना है और दो लोगों को भोजन कराना है और जिसका आज मेरे जनिवर्सरी है कि नहीं दो लोगों को विवाह की सामंगरी दान करके पदिपत्नी मिलकर तीन बार बजरंग बान का पाठ करें तो आज के लिए बस इतना ही हमें अनुमत दीजेगा लेकिन आप लोग हमारे साथ बने रहे हैं बारह तेरह चौदह तीन दिन पटना में हैं 15-16 राची में 17-18 बिलासपूर पहली बार आ रहे हैं रायपूर की जगे बिलासपूर आ रहे हैं अपॉइटमेंट फिक्स कर ल अपना ख्याल लखें आप लोग हमेरे मत दीजेगा नमस्कार खुशियां ला सकता है कैसी भी दशा कैसा भी ग्रहों का हो दुश प्रभाव बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रहदीप व्यापार के लिए बुद्ध ग्रहदीप संतान के लिए संतान गोपाल धन हे तू महालक्ष्मी कर्ज कोट विवाद मंगल ग्रहदीब मॉडलिंग और एक्टरस बनने के लिए शुक्र ग्रहदीब तो अगर आपको भी खुशियों की चाहा है मंगवाईए अपना खास ग्रहदीब दीब एक खुशिया अनेग